अब भाजपा तेजी से होगी ग्राउंड पर एक्टिव। अलग अलग राज्यों के विधायकों की ट्रेनिंग करा रही भाजपा। क्या होगा madhya pradesh भाजपा का अगला दाव? इन दिनों madhya pradesh की राजधानी भोपाल में भारतीय जनता पार्टी के अलग अलग प्रदेशों से आए विधायकों का प्रशिक्षण करा रही है। असल में इन विधायकों को प्रशिक्षण देकर madhya pradesh की अलग अलग 230 विधानसभाओं का प्रभारी बनाया जाएगा। आज सुबह 11 बजे कान्हा फन सिटी में भारतीय जनता पार्टी के 230 प्रवासी विधायकों का प्रशिक्षण वर्ग शुरू हुआ, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, केंद्रीय मंत्री और madhya pradesh चुनाव प्रभारी भूपेंद्र यादव मुख्य रूप से मौजूद रहे। इसी के साथ ही madhya pradesh शासन के मंत्री मोहन यादव, गुजरात के विधायक अमित ठाकुर और madhya pradesh प्रशिक्षण विभाग के प्रदेश संयोजक विजय दुबे मुख्य रूप से मौजूद रहे। जिस प्रकार से इन विधायकों ने अपने फॉर्मूला का उपयोग कर अपने राज्य में अपनी विधानसभा में जीत हासिल की थी, उन्हीं जीत के फॉर्मूले को यहां पर अब madhya pradesh में उपयोग किया जाएगा। 2023 का madhya pradesh विधानसभा चुनाव बड़ा ही रोचक होने वाला है, जिसके चलते ही madhya pradesh की अलग-अलग राजनीतिक पार्टियां अपनी चुनाव प्रबंधन में लग चुकी हैं। नए-नए आइडिया का इंप्लीमेंट किया जा रहा है। कांग्रेस पार्टी अपने पैम्पलेट लॉन्च कर रही है, तो इसी के साथ ही भारतीय जनता पार्टी किस तरह से ग्राउंड पर एक्टिव हो सकती है, उसकी पूरी प्लानिंग की जा रही है। प्रशिक्षण के दौरान प्रदेश चुनाव प्रभारी का यह कहना है कि अमूमन पहले होता यह था कि प्रदेश की विधानसभा सीटों के प्रत्याशी अपनी रणनीति के साथ चुनाव लड़ते थे, लेकिन अब अलग-अलग राज्यों के विधायकों को जब विधानसभा का प्रभारी बनाया जाएगा तो उस विधानसभा में एक साथ दो-दो व्यक्तियों के विचार काम में आएंगे, तो निश्चित रूप से इस प्रयोग का सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। जैसा कि madhya pradesh भारतीय जनता पार्टी ने अपने 39 भाजपा प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है, जिसके बाद से ही माहौल गर्म होना शुरू हो गया है। भाजपा के इस प्रयोग को देखने के बाद madhya pradesh कांग्रेस का यह मानना है कि इस समय भाजपा बौखलाई हुई है, जिसके चलते ही उन्हें अपने प्रत्याशियों पर भरोसा नहीं है, जिसकी वजह से वो दूसरे प्रदेशों के विधायकों को madhya pradesh की विधानसभाओं की जिम्मेदारी दे रहे हैं। अब देखना यह है कि राजनीतिक पार्टियों के ये अलग-अलग प्रयोग कितने कारगर साबित होते हैं। आप जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Aayudh। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब, ट्विटर हर जगह मौजूद हैं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।